शत्त प्रतिशत सच्चाई बताने आया हूँ मैं आज जब हैद्राबाद मिन्सिपल कार्परेशन का इलेक्षन हुआ भारतिय जन्ता पार्टी 40-45 सीटे जीत करके आगई 48 किसी को बहुमत नहीं मिला के सी आर को सपोर्ट की जरुवत थे है और आपने देखा होगा है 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 यद्राबाद कोर्परेशन के चुनाव के पहले वह एरपोर्ट पे पूरी फोज लेकर के मेरा स्वागत करने के लिए आते थे बड़िया बड़िया माला पहनाते थे बहुत सम्मान करते थे याद है ना फिर क्या हुआ भै अचानक मन दो गए अचानक इतना गुशा क्यों निकल रहा है इसका कारण ये है कि हाइद्राबाद के चुनाव के बाद ये भी तारिक चेक कर ले मिडिया वाले वो दिल्ली मुझे मिलने आये बहुत बड़िया मुझे शाल उड़ाई बहुत मुझे आदर किया और इतना प्यार दिखाया इतना प्यार दिखाया ये केसी आर के केरेक्टर में नहीं है और फिर मुझे कहने लगे कि आपके नित्रुतों में देश प्रगति कर रहा है हम भी एंडिय का हिस्सा बनना चाहते हैं आप हमें एंडिय में शामिल कर दीजिए मैंने का आगे क्या है बोले हैद्राबाद में मुंसिपाल कॉर्परशन में हमारी मदद कर दीजिए मैंने केसी आर को कहा आपके कारणा में ऐसे है मोदी आपके साथ जुड़ नहीं सकता है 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 हाइद्राबाद में हमें विपक्ष में बैठेंगे केसी आर की सरकार हमारे कार करता हों पर जुल्म करेगी तो जुल्म सहेंगे लेकिन हम तेलंगणा की जनता से दगान नहीं कर सकते हैं कि बले तेलंगणा की जनता ने हैद्राबाद में हमें पूर्ण बहुमत दे दिया लेकिन 48 सीड़ भी तेलंगणा का भाग्य बदलने की शुरुवात है और माने उनसे हर प्रकार से मदद करने का निंकार कर दिया उनको एंडिय में एंट्री देने से इंकार कर दिया उसके बाद उनका दिमाग फटका फिर तो वो भांती भांती से दूर भागने रहे मैं प्रस्टाचार के सवाल पुझने लगा फिर एक बार दुबारा आये वो मुझे कह रहे हैं कि मोदी जी मैंने बहुत काम कर लिया अब मैं सारा कारोबार के टी यार को देजेना चाहता हूं मैं एक बार के टी यार को भेजुगा आप जरा उसको आशिरवाद देजेना यह उन्होंने मुझे कहा मैंने कहा किस यार यह लोगतंतर है तुम कौन होते हो बेटे को राज गाजी दे तुम राजा मारा जाओ क्या किया तुम राजा मारा जाओ क्या अरे तेलंगा कि जनता ताय करेगी किसको बिठाना है किसको नहीं बिठाना है बास बोट दिन आखरी था उसके बाद एक बार भी वो मेरे से आखे नहीं मिला पा रहे हैं कि मेरा पढ़चाया भी देखने की इम्मत नहीं बची उनकी आप देखा अभी मैं सरकारी कारकम करके आया कोई प्रस्टाचारी मेरे बगल में बैट करके मेरा ताप सहन नहीं कर सकता है इसलिए भाग रहे हैं